कमाने पे टैक्स मत लीजिए, न जीएसटी लीजिए, न Income Tax लीजिए, न टीडीएस लीजिए, न वैट लीजिए, न टोल टैक्स लीजिए, न रोड टैक्स लीजिए। बाहर से कुछ सामान आता है कस्टम ले लीजिए, बाकी भारत के अंदर जितने टैक्स हैं उनको सबको ख़त्म कर दीजिए, केवल और केवल एक्सपेंडिचर टैक्स लागू करिए। मैं गारंटी के साथ कहता हूं सरकार का खजाना डबल हो जाएगा। ऐसी व्यवस्था है कि 5000 सांसद विधायक में से 5 सांसद विधायक भी अपना टैक्स अपने आप नहीं भर सकते। 5000 से ज़्यादा भारत में जज हैं, 5 जज भी बिना सीए की मदद से अपना Income Tax नहीं भर सकते। सरकार का वित्त मंत्रालय कहता है कि 3 लाख रुपए पाने वाला अमीर है, इसलिए हम इससे टैक्स लेंगे। और सरकार का दूसरा मंत्रालय कार्मिक मंत्रालय कहता है 8 लाख पाने वाले गरीब हैं, इसलिए इनको रिजर्वेशन मिलेगा। तो ये मुंशीगिरी टाइप का डिपार्टमेंट चाहिए क्यों? प्रोडक्टिव डिपार्टमेंट रखो भाई, जो लोग जीएसटी वाले इनको लगा दो, मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम लगा दो, जो Income Tax वाले इनको भी मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम लगाओ।
नमस्कार, capital TV में आपका स्वागत है। Income Tax रिटर्न करने का समय आ गया है, नया बजट भी आया है, लोग परेशान हैं कई स्तर पे, कई सारी चीजें ऐसे आई है इस बजट के अंदर में जो बिजनेस क्लास, मिडिल क्लास या यूं कहे कि भारतीय जनता पार्टी के कोर वोटर्स वही नाराज चल रहे हैं। इसका क्या इलाज होगा पता नहीं, लेकिन सरकार ये कहती कि हम ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के ऊपर बड़ा ध्यान देते हैं, लेकिन ये ईज किसको, कैसे? एक बहुत महीने पहले हम लोगों ने एक वीडियो बनाया था जिसमें ये बात कही जा रही थी और जो ज्यादा फायदेमंद कि भाई Income Tax हटाई दे, आप Income Tax हटा दोगे और उसके बदले परचेज टैक्स आप लगा दो, एक टैक्स, बहुत सारा लफड़ा जीवन में, बहुत सारे लोगों का ब्लड प्रेशर कम हो जाएगा, <laughs> शुगर की बीमारी कम हो जाएगी, टेंशन खत्म हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एक बात तो सही है, Nirmala Sitharaman जी को कह दिया जाए कि आप अपने से Income Tax रिटर्न भर दो, क्या बिना सीए के वो ये काम कर पाएंगे? बाकी लोगों को तो छोड़ दीजिए। तो ये जो कष्ट एक ऑर्गेनाइज तरीके से हिंदुस्तान की जनता को प्रेशर दिया जाता है, टेंशन दिया जाता है, रोग दिया जाता है, क्या ये वाकई जो मैं कह रहा हूं उसमें सच्चाई है? ये जानने और समझने के लिए हमारे साथ देश के पीआईएल मैन Ashwini Upadhyay जी हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है।
ये बताइए, हम लोगों ने एक वीडियो बनाया था और आपने इस बात को कहा था कि बाकायदा सबूतों के साथ कि आप इनकम के ऊपर टैक्स ना लगा करके
कमाने पे टैक्स मत लीजिए, कमाने पे टैक्स मत लीजिए, न जीएसटी लीजिए, न Income Tax लीजिए, न टीडीएस लीजिए, न वैट लीजिए, न टोल टैक्स लीजिए, न रोड टैक्स लीजिए। आप केवल जो भारत बाहर से कुछ सामान आता है कस्टम ले लीजिए, बाकी भारत के अंदर जितने टैक्स हैं उनको सबको खत्म कर दीजिए, केवल और केवल एक्सपेंडिचर टैक्स लागू करिए। मैं गारंटी के साथ कहता हूं सरकार का खजाना डबल हो जाएगा। अभी सरकार 50% टैक्स ले पाती है, सरकार को जस्ट इसका डबल टैक्स आएगा। लोगों की जो जीवन में इतना तनाव हो चुका है, मिडिल क्लास भी टेंशन में है, व्यापारी भी टेंशन में है, अपर क्लास भी टेंशन में है, इस महीने तो जज भी टेंशन में रहते हैं, उनको अपना Income Tax भरना होता है। 5000 सांसद विधायक वो भी टेंशन में है। ऐसी व्यवस्था है कि 5000 सांसद विधायक में से 5 सांसद विधायक भी अपना टैक्स अपने आप नहीं भर सकते। 5000 से ज़्यादा भारत में जज हैं, 5 जज भी बिना सीए की मदद से अपना Income Tax नहीं भर सकते। पढ़ा यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर हो, डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, कोई कुछ भी हो, पत्रकार हो, कलमकार हो, लेखक हो, बुद्धिजीवी हो, बिना सीए की मदद से अपना Income Tax नहीं भर सकता। इतना लफड़ा है। छोटा सा आप कारोबार करिए तो भी आपको सीए चाहिए, तब भी आपको अकाउंटेंट चाहिए। ये व्यवस्था क्यों? ये गुलामी की व्यवस्था खत्म होनी चाहिए। और ये व्यवस्था संविधान के बेसिक स्ट्रक्चर के भी खिलाफ है, संविधान का वायलेशन हमें क्यों आपको बता रहा हूं। 3 लाख रुपए वाले से टैक्स लिया जा रहा है। सरकार का वित्त मंत्रालय कहता है कि 3 लाख रुपए पाने वाला अमीर है, इसलिए हम इससे टैक्स लेंगे। और सरकार का दूसरा मंत्रालय, कार्मिक मंत्रालय कहता है 8 लाख पाने वाले गरीब हैं, इसलिए इनको रिजर्वेशन मिलेगा।
क्रीमी लेयर ओबीसी में।
क्रीमी, क्रीमी लेयर। तो मतलब अगर 3 लाख पाने वाला अमीर है तो क्रीमी लेयर की भी लिमिट 3 लाख होनी चाहिए, और 8 लाख पाने वाला अगर गरीब है, पिछड़ा है, कमजोर है, तो फिर 8 लाख तक आपके Income Tax नहीं होना चाहिए। तो तय सरकार को करना है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि वित्त मंत्रालय के लिए अलग एक फार्मूला और सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री और पर्सनल मिनिस्ट्री के लिए अलग फार्मूला, ये बंद होना चाहिए।
नहीं, मुझे तो ये लगता है कि देखिए, कारोबारी तो ज़्यादा सबसे ज़्यादा परेशान इसलिए है कि आप कोई भी काम करो, कोई भी संग, आप एलएलपी लगवा लो, प्राइवेट लिमिटेड खुलवा लो, आपने कहीं रजिस्ट्रेशन करवा लिया, आप मुसीबत आपने मोल लिया।
हो यही रहा है, हो यही रहा है। देखिए हो क्या रहा है, 3 लाख रुपए साल यानी 25,000 रुपए महीना, यानी 822 रुपए पर डे। यानी जो भारत में 3 लाख रुपए कमा रहा है साल में, यानी 822 रुपए पर डे कमा रहा है, उसको टैक्स देना है। मैं गारंटी के साथ कहता हूं, दो दो हजार, ढाई ढाई हजार रुपए पर डे कमाने वाले 1 रुपया टैक्स नहीं देते। 822 अगर वो बेचारा चपरासी है, होमगार्ड है, सिक्योरिटी गार्ड है या क्लर्क है, अगर तीन लाख पच्चीस हजार रुपये महीने कमा रहा है, यानी 822 रुपये पर डे कमा रहा है, वो तो टैक्स देगा।
आपके ठेले वाले तो दो ढाई डेढ़ दो हज़ार कमा लेते हैं, आपका एसी मैकेनिक पर डे डेढ़ दो हज़ार कमा लेता है, आपका फ्रिज मैकेनिक पर डे डेढ़ दो हज़ार बनी, वो बर्तन में जो कुकर, ऑटो वाला, कुकर जो बनाता है वो ठीक करने वाला, पंचर करने वाला, ढा पान वाला, ढाबे वाला, चाय वाला, गोलगप्पे वाला, सब्जी वाला, माला फूल बेचने वाला, ओला चलाने वाला, उबर चलाने वाला, वो भी तो पर डे डेढ़ दो हज़ार रुपये कमाता है, वो उससे सरकार टैक्स नहीं ले पा रही है।
ज्यादा ऑटो वाला, पान वाला, सब्जी वाला, सारे लोग।
इस व्यवस्था के कारण लोग फंस रहे हैं। कैसे फंस रहे हैं कि अगर आपने टूर ट्रेवल का काम किया, आपके पास दो कार है, आपने रजिस्ट्रेशन करा लिया, तो आपको जीएसटी भी देना, Income Tax भी देना है। आप घर में दस कार रख लीजिए लेकिन रजिस्ट्रेशन मत कराइए, तो ना आपको जीएसटी देना ना Income Tax देना। आपने ढाबा खोल लिया, अगर रजिस्ट्रेशन करा लिया तो जीएसटी भी देना, Income Tax भी देना। आप ढाबा मत, रजिस्ट्रेशन मत कराइए, ढाबा खूब चल, खूब चलाते रहिए, डबल कमाइए, रजिस्ट्रेशन नहीं कराएंगे ना जीएसटी देना ना Income Tax देना। तो ये जो व्यवस्था है ना, ये व्यक्ति को अनऑर्गेनाइज की तरफ ढकेल रही है। वो कह रही है भैया तुम सरकार के नज़रों में मत आओ, ना Income Tax दो ना जीएसटी दो, कुछ नहीं करना पड़ेगा। तो नतीजा क्या हो रहा है, इसमें फायदा कितना होता है इंस्पेक्टर्स का। लोग बड़े-बड़े व्यापार कर रहे हैं, पर डे दो दो हज़ार कमा रहे हैं, तीन तीन हज़ार कमा रहे हैं, मिठाई की दुकान है, चाट पकौड़ी की दुकान है, दुनिया भर की और दुकान है, माला फूल की दुकानें हैं, सब कुछ चल रहा है, लेकिन रजिस्ट्रेशन नहीं कराते। उसके बदले वो अपने थाने का जो थानेदार है कुछ उसको दे देते हैं। कभी मान लीजिए इंस्पेक्टर आ गया, Income Tax जीएसटी वाला थोड़ा उसको दे दिया, लेकिन रजिस्ट्रेशन, क्योंकि एक बार रजिस्ट्रेशन करा लिए तो उनको शुरू उसमें प्रोसेस में आना पड़ेगा। तो ये जो व्यवस्था है ये एक तरीके से ब्लैक इकोनॉमी को प्रमोट करती है। और नॉर्थ ईस्ट के राज्यों में जिसको हम ट्राइबल कहते हैं, हालांकि वो ट्राइबल है नहीं, वो ऑलरेडी कन्वर्ट हो चुके हैं, वो कन्वर्ट हो चुके हैं, क्रिश्चियन बन चुके हैं, इसके बाद उनको हम ट्राइबल मान के बैठे हुए।
क्रिश्चियंस बन चुके हैं,
करोड़पति अरबपति हैं, डॉक्टर बन गए, इंजीनियर बन गए, प्रोफेसर बन गए, कलेक्टर बन गए, कप्तान बन गए, पेट्रोल पंप चल रही है, गैस एजेंसी चल रही है, फैक्ट्री चल रही है, विदेश जाते हैं, उनके पास दिल्ली में उनके बंगलो हैं, गोवा में उनके बंगलो हैं, मतलब चार चार छः छः बंगलो उन्होंने बना रखे हैं, बड़ी बड़ी कोठियों के मालिक, फार्म हाउस के मालिक, एक रुपए टैक्स नहीं देते।
हॉलीडेज के लिए विदेश जाते हैं।
ये भी ये भी पुराना कानून चल रहा है, चलता जा रहा है। तो एक तरफ आप दिल्ली एनसीआर में जो आदमी आठ सौ बाईस रुपये पर डे कमाता उससे टैक्स नहीं लेते हो, और नॉर्थ ईस्ट में जो पर डे आठ हज़ार कमा रहा है उस, उस, उससे टैक्स नहीं लेते हो, और दिल्ली वाले को आठ सौ बाईस रुपये वाले कमा लेते हो।
और एक चीज और इसमें आप देखिए, किसानों के नाम पे ये जो पाकि प्रोटेस्ट में जो लोग आ रहे थे, तीस तीस चालीस चालीस लाख की गाड़ियों पे चलने वाले, जिनके पास घर में जो चार पांच मर्सिडीज पड़ा हुआ है, उससे टैक्स नहीं लिया जाता।
अरे कह तो रहा हूँ, इटावा में एक ने, नेताजी हैं, प्रोफेसर कहे जाते हैं, वो हर साल बीस पचास लाख रुपए की तो आलू दिखा देते हैं कि हमने तो एक करोड़ की आलू बेचा, हमने तो दो करोड़ की आलू बेचा, हमने तीन करोड़ की आलू बेचा। एक पूर्व वित्त मंत्री थे, उन्होंने अपने गमले में ही गोभी उगा दिया था, सात करोड़ की गोभी बेच दिया था।
वो चिदम्बरम साहब ज्ञान दे रहे हैं आजकल।
<laughs> तो, तो मतलब आप नकली किसानों को भी टैक्स, टैक्स माफी कर रहे हो, नकली शेड्यूल ट्राइब को भी टैक्स माफी कर रहे हो। जो आदमी आपके उसमें नेक्स्ट उसमें नेटवर्क में नहीं आ रहा, वो सब कमा रहे हैं, बढ़िया कर रहे हैं, उनसे टैक्स नहीं रहे। वो बेचारा जो है ईमानदारी से रहना चाहता है, वो सोचता है कि यार सरकार को फ़ायदा हो जाएगा, उसी का शोषण होता जा रहा है, उसी का शोषण होता जा रहा है। इसलिए मैं कह रहा हूँ वर्तमान टैक्स सिस्टम इंस्पेक्टर राज को बढ़ाता है, वर्तमान टैक्स सिस्टम लोगों को मेंटली टॉर्चर करता है, वर्तमान ब्लैक इकोनॉमी को बढ़ाता है, अलगाववाद, और जब ब्लैक इकोनॉमी बढ़ती तो उसके अलगाववाद कट्टरवाद बढ़ता है।
ब्लैक इकोनॉमी को बढ़ाता है।
वर्तमान टैक्स सिस्टम खत्म नहीं होगा तो ड्रग स्मगलिंग खत्म नहीं होगी। वर्तमान इस सिस्टम के रहते हुए न ह्यूमन ट्रैफिकिंग रुक सकती है, न ब्लैक अपनी ड्रग स्मगलिंग रुक सकती है, न अलगाववाद रुक सकता है, न कट्टरवाद रुक सकता है, न जिहाद रुक सकता है, न मजहबी उन्माद रुक सकता है। अगर आप चाहते हो कि सबसे टैक्स लिया जाए, हर व्यक्ति मजबूत पैसा दे, कोई भी गलत काम न कर पाए, तो आप सारे टैक्स खत्म कर दीजिए, बैंकिंग ट्रांजैक्शन टैक्स लागू करिए। पहला फायदा क्या होगा? पहली बात तो जो जितना कमाएगा बैंक में रखेगा तो सरकार को फायदा, और बैंक में नहीं रखेगा खर्च करेगा तो भी तो भी सरकार को फायदा। बैंकिंग ट्रांजैक्शन एक परसेंट टैक्स लगाना, केवल एक परसेंट, कि अगर आप एक हज़ार का सामान खरीदोगे तो आपको एक हज़ार दस रुपये देना है, एक लाख का सामान खरीदोगे तो आपको एक लाख एक हज़ार देना है। जब सारे टैक्स खत्म हो गए, आपको सीए नहीं रखना, आपको अकाउंटेंट नहीं रखना, बिजनेस व्यापार करने वाले भी खुशी खुशी देंगे, मिडिल क्लास भी खुशी खुशी देगा, किसी को खबर भी नहीं लगी और आराम से हो सकता है। आज की डेट में इंप्लीमेंट इम्प्लीमेंटेबल है। क्यों? 225 करोड़ बैंक खाते खुल चुके हैं, 130 करोड़ आधार खुल चुके हैं, इक्यावन करोड़ जनधन खाते खुल चुके हैं। सरकारी स्कूल में जो गरीब से गरीब बच्चा पढ़ता है उसका भी बैंक में खाता खुला है, उसका जो वजीफा और मिड डे मील का पैसा, उसका जूता मोजा यूनिफॉर्म का पैसा उसके खाते में आ रहा है। तो गरीब से गरीब बच्चा भी बैंक से जुड़ा हुआ है, गरीब से गरीब आदमी बैंक से जुड़ा हुआ है। जो किसानों की सम्मान निधि आती है, गरीबों को मिलती है, वो किसान भी बैंक जा चुका है। ऐसा भारत में कोई परिवार नहीं है जिस जिस परिवार में तीन चार बैंक खाते नहीं है, तो आ, और वैसे भी जो लोग ज्यादा खर्च करते हैं उनके पास एटीएम, पेटीएम, भीम, यूपीआई, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड है।
बिना किसी डाउट के। सब कुछ है, आप इसको मैंडेटरी कीजिए, डिजिटल
केवल इतना काम करिए, सौ रुपए से बड़ा नोट बंद कर दीजिए, दो हजार रुपए से महंगे सामान का कैश लेन देन बंद कर दीजिए। भैया जिस सामान की एमआरपी दो हजार तक है, कम है, वो आप कैश में खरीद सकते हो। दो हजार से ज्यादा जिसकी एमआरपी होगी आप, तो होगा क्या, जितने आपकी ब्लैक इकोनॉमी है, जितने आपके अवैध कारोबार सब बंद हो जाएंगे।
वो डिजिटल होगा।
भाई अवैध असलहे का कारोबार कैश में होता है, लड़कियों की खरीद फरोख्त कैश में होती है, ड्रग का पूरा कैश प्रोस्टिट्यूशन होता है,
ड्रग्स कैश में होता है, प्रोस्टिट्यूशन कैश में होता है, सारा कुछ, सारी गंदगी कैश में है।
घूसखोरी घूसखोरी, कमीशनखोरी, जमाखोरी, मिलावटखोरी, कालाबाजारी, नशा तस्करी, मानव तस्करी, सारा का सारा कैश में होता है। कटमनी, तोलाबाजी कैश में होती है, जिहादियों की फंडिंग कैश में होती है, मिशनरियों की फंडिंग कैश में होती है, अलगाववादियों की फंडिंग कैश में होती है, माओवादियों की फंडिंग कैश में होती है, नक्सलियों की फंडिंग कैश में होती है। तो आपने एक टैक्स सिस्टम को बदल के एक तरफ आपने भारत में जितनी सारी अराजकता चल रही उसको भी रोक लिया, दूसरा मिडिल क्लास भी बल्ले बल्ले खुश होकर आराम से अपना कमा रहा है, खा रहा है, व्यापारी क्लास भी कमा खा रहा है, और जो सब लोग टैक्स दे रहे हैं और टैक्स की आपकी आपका खजाना भी डबल हो गया, इंस्पेक्टर राज भी खत्म हो गया। अल्टीमेटली जीएसटी डिपार्टमेंट और Income Tax डिपार्टमेंट ये कोई प्रोडक्टिव डिपार्टमेंट थोड़ी है, कुछ मैन्युफैक्चरिंग थोड़ी करते हैं, मुंशी वाला काम करते हैं। भैया तुम कमाओ तुम लाओ, तुम लाओ तुम लाओ, मुंशी जैसे पहले मुंशी वसूलते थे पैसा, वही काम तो कर रहे हैं। तो ये मुंशीगिरी टाइप का डिपार्टमेंट चाहिए क्यों? प्रोडक्टिव डिपार्टमेंट रखो भाई, जो लोग जीएसटी वाले इनको लगा दो मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम लगा दो, जो Income Tax वाले इनको भी मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम लगाओ, आपकी देश की मैन्युफैक्चरिंग भी बढ़ेगी। और ये जो वसूली वसूली वाला सिस्टम है, आए दिन तो कितनी बार जीएसटी जीएसटी इंस्पेक्टर पकड़े जाते हैं घूस खाते हुए, Income Tax इंस्पेक्टर पकड़े जाते हैं घूस खाते हुए, न रहेगा बांस न बजेगी बांसुरी, आराम से सरकार को पैसा भी मिलता रहेगा, अराजकता भी बंद होगी, अलगाववाद भी बंद होगा, भ्रष्टाचार भी बंद होगा और भारत में खुशहाली आएगी।
घूस खाते हुए। हाँ, आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस विषय पे इतनी सारी नई बातें बताने के लिए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें, capital TV को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।